एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel CLYDKNITS। आज की हमारी वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि आप सबको ये प्रॉब्लम होगी, क्योंकि ये मुझे भी है, जो भी बुनाई करते हैं उन सबको ये प्रॉब्लम होगी कि छोटी-छोटी थोड़ी-थोड़ी सी ऊन बच जाती है हमारे पास और फिर हम सोचते हैं कि हम उनका क्या करें यार, ऐसा कोई भी प्रोजेक्ट नहीं है जिस पे हम इतनी छोटी ऊन इस्तेमाल कर लें। ठीक है, तो मैं आज से आपको आहिस्ता आहिस्ता करके ऐसे प्रोजेक्ट्स बनाना सिखाऊंगी जो आप बची हुई उनसे आराम से आ, कलर ऐड करके ज्वाइन करके बना लें। समटाइम्स ऐसा होता है कि आपको प्रोजेक्ट का पैटर्न तो आ रहा होता है लेकिन ये नहीं पता होता कि आप धागे स्ट्राइप कैसे डालें। बहुत सारे मेथड्स होते हैं। तो मैं कोशिश करूँगी कि आपको स्टेप बाय स्टेप छोटे छोटे से ऐसे प्रोजेक्ट बनाना सिखाऊं जो कि आप बची हुई उनको मिला के बना सकें। अब होता यूँ है कि आप बची हुई इतनी छोटी छोटी उनसे स्वेटर बुनेंगे तो वो जाहिर बात है छोटे बच्चे का न्यू बॉर्न का शायद बना भी लें, वो भी आपको मुश्किल होगी, लेकिन आप स्वेटर नहीं बना सकते इतनी बची हुई ऊन से, इतनी थोड़ी थोड़ी ऊन से, वो फिर बहुत बड़ा प्रोजेक्ट हो जाता है। तो मैंने डिसाइड किया है कि आपको छोटे छोटे से प्रोजेक्ट्स बनाना सिखाऊंगी। तो मैंने ये प्रोजेक्ट बनाए हुए हैं यहाँ पे बची हुई ऊन से। ये एक दो आइडिया है, इसको आप और भी मतलब कि डिफरेंट तरीके से बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल अभी ये आपने बना लिया, तो अगर आपके पास इतनी थोड़ी सी ऊन बची हुई है फिर भी, तो आप क्या करेंगी, आप क्रोशिया भी कर सकते हैं। आप जैसे मैंने डिज़ाइनर बॉर्डर्स बनाना सिखाए हुए हैं आपको, आप वो बना के वो चारों तरफ से सी सकती हैं। बहुत सारे तरीके हैं, अगर आपको शौक़ है और आप बनाना चाह रही हैं तो बना सकती हैं। आप pom pom बना सकती हैं, आप टसल्स बना सकती हैं इसमें से, आप फ्लावर्स बना सकती हैं डेकोरेशन के लिए इसमें से। बहुत सारे तरीके हैं, बहुत ज़्यादा। मैं कोशिश करूँगी कि एक एक करके सारे प्रोजेक्ट आपको सिखाऊं। तो आज की हम इस वीडियो में बची हुई ऊन से ये दो कलर या तीन कलर ऐड करके डिश क्लॉथ बनाना सीखेंगे। तो ये प्रोजेक्ट नंबर वन है from leftover yarn. So first of all, we will choose any color, any color to start this project. Project number one with the leftover yarn. कोई भी आप अपनी पसंद से, आपके पास जो भी ऊन बची हो रैंडमली उठा उठा लें, पसंद आए ना आए, ऊन बची हुई हमने इसका प्रोजेक्ट बनाना है तो हम उठा लेते हैं। Let Suppose I want, okay, हम ये ले लेते हैं। वैसे इन दोनों का कॉम्बिनेशन भी अच्छा जाता है, बट ज़रूरी नहीं है कि एक दो ही कलर मिलाएं, आप सारे कलर भी मिला सकते हैं। इनको साथ रख के देख लें, आपको अगर प्रॉब्लम होती है ना कि हमें समझ में नहीं आ रहा, आप देख लें। और दूसरी बात, डिश क्लॉथ से ना वो आपको ज़रूरी नहीं कि आप बाहर पहन के जा रहे हैं तो कोई देख लेगा एंड वट एवर, आप कोई भी कलर मिला दें एंड ऊन के कलर ऐसा होता है कि आप मिलाएंगे तो वो डिफरेंट उनका प्यारा, बहुत सा प्यारा लुक आता है। तो हम क्या करते हैं, हम ये ले लेते हैं और उसके बाद देखते हैं कि कौन सा कलर इसमें ज्वाइन करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम प्रोजेक्ट स्टार्ट करेंगे हमारा इस ग्रे कलर की ऊन के साथ। बाकी ऊन आप इधर रख लें। प्रोजेक्ट वन हमारा विथ leftover yarn. मैंने ये डिश क्लॉथ सिखाया भी हुआ है। There is a tutorial in a description for this dish cloth with one color if you want to make it, but just I am teaching you this, demonstrating just for beginners and with the leftover yarn that how to add colors and knit this. So let's start. First of all, we will cast on four stitches. चार फंदे हम सिलाई पे डाल लेंगे, एक, दो, तीन और चौथा ये जो हमने लूप डाला। Cast on four stitches with any cast on method you know. Row one, पहली सिलाई, knit all stitches. पहली सिलाई आप सारे फंदे सीधे बुन लेंगे। ठीक है। रो टू, दूसरी सिलाई। मैंने ये पैटर्न बहुत ही डिटेल से स्लो में समझाया हुआ है, अगर बिगनर्स देखना चाहें डिश क्लॉथ के लिए तो वो पैटर्न देख लीजिएगा। वो एक कलर में बनाना सिखाया हुआ है, ये जस्ट मैं सिखा रही हूँ कि आप leftover yarn में से किस तरह से प्रोजेक्ट बना सकते हैं स्ट्राइप्स डाल के, तो प्लीज़ वो देख लीजिएगा if you want to. Knit two stitches together then yarn over. धागे को हम आगे कर लेंगे और फिर फंदे को हम सीधा बुन लेंगे, जितने भी फंदे हमारे पास होंगे। तो हमारा क्या हो जाता है, yarn ओवर हो जाता है। Again repeat row two for your desired width of the project of the dish cloth. Knit two again, yarn over and knit all stitches. Keep repeating row two. दूसरी सिलाई को ही हम बुनते जाएंगे। दो फंदे सीधे बुने, धागा लपेटा और उसके बाद फिर सारे फंदे सीधे। धागा आगे करके जब सीधा बुनेंगे ना तो वो yarn ओवर हो जाता है हमारा। Keep repeating row two for your डिज़ायर्ड विड्थ। अब फॉर एग्जांपल हमारी yarn अगर यहाँ पे ख़त्म हो जाती है तो फिर हम फिर से धागा ऐड कर लेंगे। मैं देखती हूँ कि मैं कितना ऐड करती हूँ या कितना इसमें से हम बुन सकते हैं, कितना, कितनी हमें विड्थ मिलेगी, कितनी हमें इसकी विड्थ मतलब कि कितना हम चौड़ा यहाँ तक बना सकते हैं, क्योंकि उसके बाद शेप होता है ना। अगर आपने मेरी डिश क्लॉथ की वीडियो देखी हो तो फिर मैं आपको बताती हूँ कि हम किस तरह से ये ऐड करेंगे stripes. Let's finish this color first, then I'll teach you how to add other color because it's a leftover yarn, so definitely we need to finish this little piece of yarn. And now keep repeating row 2, just knit 2, yarn over, knit all, again knit 2, yarn over, knit all. दो फंदे सीधे बुने, धागा लपेटा और फिर सारे फंदे सीधे। दूसरी सिलाई को रिपीट करते जाना है। अब ये धागा ख़त्म कर लेते हैं, आपके पास जो हो आप वो ख़त्म कर लें। पे हमने ग्रे कलर पूरा बुन के कंप्लीट कर लिया है। अच्छा, मेरे पास ज़्यादा था थोड़ा ग्रे कलर, तो मैंने काफ़ी पीस जो है वो बुन लिया है। अगर आपको इससे भी बड़ा चाहिए, देखिए ना, आप आपके डिश क्लॉथ की साइज़ भी देखेंगे, अगर आप ज़्यादा बड़ा बनाना चाह रहे हैं भी आपकी मर्ज़ी है। अच्छा, यहाँ पे मेरे पास 40 स्टिचेस है, 40 फंदे हैं। अगर आपके पास ज़्यादा हो ऊन तो आप उसको ज़्यादा बड़ा कर लें, या डिक्रीजिंग जो शेपिंग पार्ट है वो भी शुरू कर सकते हैं, क्योंकि अब ज़ाहिर बात है ये डिश क्लॉथ बन रहा है ना, तो हमने यहाँ पे इसको इंक्रीज़ किए, सारे फंदे बढ़ाए, अब इसको घटाएंगे। तो अगर मैं डिश क्लॉथ की जो है साइज़ और बड़ी रखना चाह रही हूँ तो उसको मैं ज़्यादा और भी बड़ा करूँगी, बट ऊन मेरे पास ख़त्म हो गई है तो आप दूसरी ऊन ऐड कर लें और फिर उसको और बड़ा करें और उसके बाद फिर डिक्रीजेस शुरू करें। तो मेरे लिए जो मैं साइज़ बना रही हूँ वो इतनी काफ़ी है। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा इसकी नाप बता देती हूँ ताकि अगर आपके पास सेम सिलाइयाँ और ऊन नहीं है तो मेरे पास अभी कितनी जो है वो साइज़ है। लेकिन देखिए आप अपने हिसाब से फॉलो करें, आप बड़ा बनाना चाह रहे हैं, छोटा बनाना चाह रहे हैं, मतलब जितनी, जितनी आपके पास ऊन बची हुई हो फारिग फालतू, क्योंकि ऊन बच जाती है फिर हमें उसको यूज़ करना होता है। अब जैसे मेरे पास जितना ग्रे कलर था मैंने सारा यूज़ कर लिया। अंदाज़न साढ़े सात इंचेस तक मेरे पास इसकी जो है वो एक कॉर्नर से लेकर दूसरे तक नाप है, विड्थ है। बट मैं आपको लास्ट में भी बता दूंगी कि बनाने के बाद, क्योंकि अभी निडल पे है ना, निडल से उतरेगा तो then I will tell you इसकी क्या है फाइनल नाप क्या है इसकी। अब दूसरा ये कि हमने ये बुन लिया है, ग्रे कलर हमारा ख़त्म हो गया है। अब देखते हैं कि कौन सा कलर इसके साथ अच्छा लगेगा। अब यहाँ पे तो बहुत सारे कलर्स हैं, ठीक है, जो बचे हुए हैं मेरे पास। वैसे पिंक भी अच्छा लगता है ग्रे के साथ, ब्राउन भी अच्छा लगेगा, येलो नहीं, वाइट भी अच्छा लगेगा, पर आप ये देखेंगे कि आपके पास कौन से दो तीन कलर बचे हुए हैं या कितनी फालतू ऊन जो है आपके पास बची हुई है, क्योंकि डिश क्लॉथ या किचन क्लॉथ जिसे हम कहते हैं, वो कपड़ा किचन में यूज़ होता है तो इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कलर आपका कोई स्पेशल ही हो, बस आपके पास ऊन बची है और आपने वो इस्तेमाल करनी है, जस्ट इतनी सी बात है, ठीक है। अब ये मैं ऐसा करती हूँ कि हम अब पिंक कलर ले लेते हैं, क्योंकि पिंक ज़्यादा अच्छा लग रहा है ग्रे के साथ, बट वो आपके पास जो भी है, जो भी अवेलेबल हो आप ले लीजिएगा। मैं अब इनको हटा देती हूँ क्योंकि मैंने कलर ले लिया है। डोंट वरी, हम इन इस बची हुई ऊन में से और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट बनाएंगे, मैं आपको बनाना सिखाऊंगी ताकि आप यूज़ कर सकें सारी जो है वो बची हुई ऊन को, ठीक है। अब यहाँ पे हम डिक्रीजेस शुरू करेंगे, क्योंकि मेरे पास मुझे चलो जितनी भी जितना भी पीस था तो हमने बना लिया है। अब डिक्रीजेस शुरू करेंगे। डिक्रीजेस के लिए मैंने आपको पहले ही पैटर्न बताया हुआ है, बट फिर से मैं आपको समझा देती हूँ, बता देती हूँ। आप क्या करेंगे, यहाँ पे धागा ज्वाइन करेंगे क्योंकि इस कलर से ग्रे तो ख़त्म हो गया। दूसरा ये कि अगर आपका बीच में धागा ख़त्म हो रहा है तो कोशिश करके उसको पीछे ले जाइएगा, फिर यहाँ से शुरू कीजिएगा, ठीक है, कॉर्नर से, उससे नीटनेस आती है। सही है, इतना इतना रख लें क्या, ताकि आपको वेविन के काम भी आ जाए, क्योंकि वेविन भी करना होता है। और दूसरा आप इसको नॉट भी लगा सकते हैं, ये देखें इस तरह से। आप अगर इसको नॉट लगाना चाहते हैं तो ठीक है, वरना उसके अलावा भी आप इसको मिला सकते हैं। अब हम इसको बैक पे कर देते हैं, क्योंकि हम बैक पे इसको वेविन करेंगे तो हम बैक की तरफ कर देते हैं। knit वन, यहाँ से हम क्या कर रहे हैं, शेपिंग कर रहे हैं और कलर भी ज्वाइन किया है। Knit one, knit two stitches together, ठीक है, knit one, knit two stitches together, एक फंदा सीधा बुना और दो फंदों को साथ बुना। अब धागा आगे करेंगे और फिर से ये दो फंदे जो हैं साथ में बुनेंगे। हमेशा राइट साइड से ही आपने उनको मिलाना है, क्योंकि फिर रॉन्ग साइड पे ये जो ब्लिप्स होते हैं ये अवॉइड हो जाते हैं। ये मैंने आपको टेक्निक सिखाई हुई है जब मैं आपको बता रही थी टेक्निक में कि किस तरह कलर ज्वाइन करते हैं बीच में या स्टार्टिंग में। अब सारे फंदे हम सीधे सीधे बुन लेंगे।
हमने क्या किया, एक फंदा सीधा, दो साथ में धागा लपेटा, मतलब yarn ओवर किया ताकि यहाँ पे होल बने और फिर दो फंदे साथ में बने। उसके बाद फिर सारे फंदे सीधे सीधे बुन लें। यहाँ पे शेपिंग पार्ट की, डिक्रीजिंग पार्ट की पहली रो कंप्लीट हो गई है, जहाँ पे हमने कलर भी मिलाया। अब second row for the shaping part, दूसरी सिलाई डिक्रीजिंग शेपिंग पार्ट के लिए। डिक्रीजिंग कह ले, शेपिंग कर ले, बात एक ही है कि हम शेप दे रहे हैं, फंदों को डिक्रीज कर रहे हैं, घटा रहे हैं। डिक्रीजिंग मतलब घटाना, इंक्रीजिंग मतलब बढ़ाना। अब सेकेंड रो भी पहली रो की तरह ही होगी, ठीक है। पहली रो शेपिंग पार्ट वाले की, यहाँ वाली नहीं, शेपिंग जो अभी हमने बुनी, दूसरी रो भी वैसे ही होगी। कैसे? Same, knit one, knit two stitches together, एक फंदा सीधा, दो साथ में, फिर धागा आगे और दो फंदे साथ में। अब इसी तरह सारे फंदे सीधे बुन लेंगे। ये मैं पहली ही रिपीट कर रही हूँ शेपिंग पार्ट वाली, जस्ट आप लोगों को बिगिनर की हेल्प के लिए। अब यहाँ पे हमारी सेकंड रो भी कंप्लीट हो रही है। ये देखें, जो हमने yarn ओवर किया था हम उसको उसी तरह ही बुन रहे हैं, क्योंकि हमने सारे फंदे सीधे बुनने हैं। हमने क्या किया, सिर्फ एक को एक फंदा बुना, दो को साथ बुना, फिर धागा लपेटा और मतलब yarn ओवर किया और उसके बाद दो फंदे साथ में, फिर सारे फंदे सीधे। Now keep repeating row one of the shaping part till you have your till you have four stitches on the needle. जब तक आपके पास चार फंदे वापस नहीं बच जाते जितने हमने पहले कास्ट ऑन किए थे, तब तक आप घटाते जाएंगे। सही है। दूसरी बात ये कि अगर बीच में आपका, फॉर एग्जांपल मेरे पास मुझे लगता है ये काफ़ी है, आराम से जो है वो दूसरा पार्ट भी साइड इतना इतना हम मैं आराम से बुन लूँगी, क्योंकि मुझे लग रहा है कि ये ऊन इतनी काफ़ी है। फॉर एग्जांपल अगर आपके पास थोड़ी ऊन हो, जैसे कि ये है और ये है, और बीच में ख़त्म हो जाती है, चार फंदों से पहले ही ख़त्म हो जाती है, मतलब पूरा शेप आने से पहले ही ख़त्म हो जाती है, तो आप फिर से धागा ऐड कर सकते हैं, जैसे मैंने अभी आपको बताया। यहाँ पे अब मेरे पास चार फंदे बचे हैं। चार फंदे जब आपके पास बच जाए तो आपने क्या करना है, बाइंड ऑफ कर देना है। Simple bind off method use करेंगे। जिन्होंने पहले देखी हुई है मेरी डिश क्लॉथ वाली वीडियो, उनको ये पैटर्न आता है। इसमें मैंने सिखाया है कि किस तरह से आप बची हुई ऊन में से डिश क्लॉथ बना सकते हैं ताकि वो वेस्ट ना हो। अब दूसरा, यहाँ पे आप चाहें तो इसको बाइंड सिक्योर करके बंद कर दें। बाइंड ऑफ कर दिए हमने चार फंदे, ठीक है। चार फंदों से शुरू किया था, चार फंदों पे ख़त्म किया है।
तो उसके बाद अब क्या करेंगे, मैंने जब आपको डिश क्लॉथ बनाना सिखाया हुआ है तो उसको आप, मैंने आपको बताया हुआ है कि आप इस तरह का लूप कैसे बनाते हैं। तो अगर आप ये इस तरह का लूप बनाना चाह रहे हैं तो आप वीडियो वो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी कि डिश क्लॉथ कैसे बनाते हैं, तो उसमें मैंने ये डिटेल में सिखाई हुई है, आप वहाँ पे देख सकते हैं। Video given in description for this dish cloth and how to make this loop. हमारे पास जो इसकी साइज़ हमें मिली है वो है साढ़े छः इंचेस और यहाँ से भी उतनी ही होनी चाहिए, साढ़े छः इंचेस तक, ठीक है। साढ़े छः इंचेस और साढ़े छः इंचेस तक, अराउंड सिक्स एंड हाफ इंचेस, ठीक है। बाकी ये है कि ये बिल्कुल बराबर होगा क्योंकि ये कॉर्नर से शुरू करते हैं और कॉर्नर पे ख़त्म। आठ आठ हमें दोनों मिली है, एक पॉइंट से लेकर दूसरी पॉइंट तक। तो यहाँ पे हमने अब धागा काट लिया है। धागा काटने के बाद वेविन मैंने आपको सिखाया हुआ है कि कैसे करते हैं। इस डिश क्लॉथ की जब मैंने वीडियो बनाई है तो उस पर भी मैंने आपको सिखाया हुआ है कि वेविन कैसे करते हैं। पर आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि जो कलर आपने ऐड किया हो, जैसे कि ये पिंक है तो आप पिंक पे वेविन करेंगे, ये ग्रे है तो आपने ग्रे ग्रे पे वेविन करना है ताकि इसकी फिनिशिंग अच्छी आए। क्योंकि अगर देखें आपने ग्रे पे वेविन किया तो ये बिल्कुल नज़र आएगा, इधर करना है आपने, बस इस चीज़ का ख्याल रखना है। नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और बनाना सीखेंगे इसी तरह बची हुई ऊन से। Thank you so much for watching my video. Video को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आपको सारी वीडियोज़ रिसीव हो जाए। अल्लाह हाफिज़।